हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Youtube चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने paynearby में कैसे अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। तो यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो अगर आपने paynearby का अकाउंट बना लिया है, केवाईसी कर लिया है और उसके बाद आपको इसमें बैंक ऐड करना है, तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल वाले पे आना होगा। और प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पे लास्ट में आपको बैंक का ऑप्शन है, यहाँ पे आ जाना है। अब यहाँ पे दोस्तों बैंक ऐड करने के लिए आप हमारा देख सकते हैं, पहले से ही मैंने एक बैंक ऐड करके रखा है। और जब आप यहाँ पे बैंक ऐड करेंगे तो यहाँ पे आपसे जो कि है चार रुपये मांगता है, जो कि वेरिफिकेशन के लिए मांगता है। तो यहाँ पे आपके जो ये यहाँ पे आएंगे होम पेज पे, तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमको बैंक ऐड करने का ज़रूरत क्यों है। क्योंकि दोस्तों जब भी आप आधार विड्रॉ करेंगे, आधार कार्ड से किसी भी कस्टमर का पैसा निकालेंगे तो वो जो पैसा है वो आपके वॉलेट में जाता है। वो भी मैं दिखाऊंगा किस वॉलेट में जाएगा। यहाँ पे आएंगे आप वॉलेट में और यहाँ पे आप सेटलमेंट लेजर लिखा है, यहाँ पे आपका जो जहाँ पे हमारा दस रुपया शो कर रहा है, यहाँ पे आपका जो कि है आधार से निकाला गया पैसा यहाँ पे आता है। फिर आप यहाँ से उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे मूव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बैंक वाले पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा बैंक ऐड था वो मेरा बैंक यहाँ पे शो कर रहा है। तो इसलिए यहाँ पे हमको बैंक ऐड करने का ज़रूरत है, ताकि जो भी पैसा हम आधार कार्ड से निकाले और हमारे वॉलेट में जो आएगा उसको हम अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पता लग गया। अब बैंक ऐड करने के लिए आपके जो वॉलेट है जहाँ पे मेरा दस रुपये था, वहाँ पे आपके पास पैसा होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे बैंक ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपके उसमें पैसा नहीं है तो मैं बताऊंगा कैसे आप उसमें पैसा ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बैंक ऐड करते हैं और देखते हैं हमारा वहाँ से चार रुपये कट होता है या नहीं। तो यहाँ पे मैं एक दूसरा बैंक ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर डाल दिया। अकाउंट नंबर आपको दो बार डालना होता है। उसके बाद अपना नाम डालना होता है, जो भी आपका नाम होता है पैन कार्ड पे, और अपना बैंक को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आईएफएससी कोड आपका खुद से आ जाता है, तो आईएफएससी कोड से कोई भी दिक्कत नहीं है। बस आपका जो कि अकाउंट नंबर सही होना चाहिए। और यहाँ पे सबमिट पे करेंगे तो आपका जो कि है आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। फिर ओटीपी डालने के बाद आपका बैंक ऐड हो जाएगा। यहाँ पे हमारा जो कि है अकाउंट नंबर गलत हो चुका है, तो इसको फिर से मैं दोबारा से री इंटर करता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपका आईएफएससी कोड आपको लगता है कि यहाँ पे गलत है तो उससे कोई मतलब नहीं है, आपका बस अकाउंट नंबर सही होना चाहिए और नाम सही होना चाहिए, बाकी आईएफएससी कोड का उतना कोई दिक्कत नहीं है, आपके ही अकाउंट में ये पैसा आएगा। तो यहाँ पे मैंने सबमिट कर दिया है, सही से अकाउंट नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे हमारे जो कि है मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आता है जब भी आप बैंक ऐड करेंगे, और आपके जो अकाउंट से है यहीं पे जब आपका बैंक ऐड हो जाएगा या फिर नहीं भी होता है फिर भी आपका यहाँ पे चार रुपया कट हो जाता है। इसलिए आपको ध्यान से बैंक को ऐड करना है।
थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि प्रोसेसिंग में हो। फिर यहाँ पे हमारे मोबाइल नंबर पे जो कि ओटीपी आ चुका है, जो हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर है जिससे हमने paynearby का अकाउंट बनाया है। तो यहाँ पे ओटीपी को मैं डाल देता हूँ और डालने के बाद इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो बैंक है वो सक्सेसफुल ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले हमारे पास एक बैंक था, अब यहाँ पे हमारे पास दो बैंक हो चुका है और दोनों एक्टिव है। अब यहाँ पे हम वॉलेट में आते हैं। वॉलेट में आने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि हमारे पास पहले दस रुपया था, अब यहाँ पे छः रुपया है, यानी हमारे यहाँ सेटलमेंट लेजर से चार रुपया कट हो चुका है। तो यही दिक्कत है कि जब भी आप बैंक ऐड करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपसे चार रुपया मांगता है और आपके वॉलेट में एक भी रुपया नहीं होता है, जिस कारण से आपका बैंक ऐड नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे आपको जो कि है पैसा रखना पड़ेगा। पैसा यहाँ पे दो तरीके से आप रख सकते हैं, इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसके सेटलमेंट में कोई भी पैसा नहीं है तो दो तरीका बताता हूँ जिससे आप यहाँ पे पैसा ऐड कर पाएंगे। पहला है, अगर आपका जो कि है यूपीआई क्यूआर एक्टिव है तो आप यूपीआई क्यूआर से भी पेमेंट ले सकते हैं। यहाँ पे जैसे यूपीआई क्यूआर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका क्यूआर कोड जनरेट होता है और इस क्यूआर कोड पे जो भी आपका क्यूआर कोड होगा उससे उसका जो कि है उसको आप डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद उसको आप फ़ोन पे से या फिर इसको स्कैन भी करके सीधा दूसरे फ़ोन से स्कैन करके चार पाँच रुपया डाल के आप अपना जो कि है बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। तो bank account add करने के लिए चार रुपया चाहिए, तो यहाँ से आप जो कि है क्यूआर कोड को स्कैन करके इस पर आप चार रुपया जो कि है डालेंगे तो वो आपके वॉलेट में चला जाएगा। फिर आप बैंक ऐड करेंगे तो वहाँ से कट होके आपका जो बैंक है वो सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। तो ये पहला तरीका है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चार रुपया इस क्यूआर कोड पे पेमेंट किया और यहाँ पे अब हम चलेंगे अपने वॉलेट में, तो अब देख पाएंगे कि जहाँ पे हमारा छः रुपया था अब हमारा दस रुपया हो चुका है। तो ये मैं आपको बताने के लिए किया ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे। जो आपका पैसा कट होता है वो इसी सेटलमेंट से कट होता है। तो मैंने चार रुपया ऐड किया, यहाँ पे चार रुपया हमारा ऐड हो चुका है। तो ये पहला तरीका है। और जो दूसरा तरीका है वो ये है कि आप एपीएस के माध्यम से यहाँ पे जो कि है पैसा निकाल के सौ रुपया अपने ही अकाउंट से निकाल के या फिर कोई कस्टमर आता है तो उससे निकाल के आप जो कि है बैंक ऐड कर सकते हैं। तो ये दो तरीका है। बाकी ऐसे आप अपने paynearby में bank account add.